आज एलिस और बॉब दो पाइल्स में गेम खेलने वाले हैं। लेट सपोज फर्स्ट पाइल पे एन वन कॉइन्स होंगे, सेकंड पाइल पे एन टू कॉइन्स होंगे, ठीक है। ये अगर फाइव और फोर होती हैं तो बेसिकली एक दो तीन चार पाँच पहला पाइल, एक दो तीन चार दूसरा पाइल, ठीक है। अब अगेन दोनों के पास कुछ पिक्स होंगे, राइट, कितने कॉइन्स पिक कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी ग्रैंडी यूज़ कर रहे हैं तो ऑफ कोर्स यहाँ पे कुछ भी हो सकते हैं, रैंडम पिक्स हो सकते हैं, राइट। अभी सिंपल रखने के लिए उसे कॉन्टिन्यूस वन टू थ्री ले रहे हैं, ठीक है। अगेन फर्स्ट प्लेयर की यहाँ पर बारी आएगी ना, तो फर्स्ट प्लेयर क्या करने वाला है, वो यहाँ पर ना एक पाइल, इस पाइल से एक कॉइन ले लेगा, ठीक है। उनके पास चॉइस है, वो दोनों में से किसी भी एक पाइल से कॉइन उठा सकते हैं, ठीक है। अगर उसने इस पाइल से कॉइन ले लिया, अब सेकंड प्लेयर जो है ना वो फोर फोर का गेम खेल रहा है, ठीक है। वो क्या करेगा, वो जो भी करेगा, लेट सपोज अगर वो वन लेता है तो फर्स्ट प्लेयर अगेन यहाँ से वन ले लेगा, अगर वो टू लेता है तो यहाँ से टू ले लेगा, अगर वो यहाँ पर थ्री लेता है तो फर्स्ट प्लेयर यहाँ से तीन ले लेगा। बेसिकली फर्स्ट सेकंड प्लेयर जो भी नंबर ऑफ कॉइन्स पिक करने वाला है, फर्स्ट प्लेयर उसे कॉपी करेगा, ठीक है। और एंड पे ना आखिरी कॉइन जो होगा, लास्ट कॉइन, वो फर्स्ट फर्स्ट प्लेयर पिक करेगा, ठीक है। यहाँ पर दोनों इक्वल नंबर ऑफ कॉइन्स थे, फोर फोर, फर्स्ट सेकंड ने मूव किया, फिर फर्स्ट ने मूव किया, सेकंड ने एक उठाया, फर्स्ट ने एक उठाया और फर्स्ट ने आखिरी कॉइन पिक किया, राइट। इस पे जो फर्स्ट प्लेयर था वो जीत गया, ठीक है। अब अगेन एन वन और एन टू की वैल्यू फोर फोर होती, ठीक है। बेसिकली चार चार पाइल कॉइन्स हैं। तो यहाँ पे ना अब फोर फोर का गेम फर्स्ट प्लेयर खेल रहा है, राइट। तो वो जो भी करेगा सेकंड प्लेयर उसे कॉपी कर सकता है। यहाँ पर से इसने वन लिया, सेकंड प्लेयर भी वन ले लेगा। अब फर्स्ट प्लेयर अगेन तीन तीन का गेम खेल रहा है, राइट। यहाँ पर से अगर वो दो लेता है तो यहाँ से वो भी दो लेगा। यहाँ पर से अगर वो तीन लेता है, एक पाइल कंप्लीट हो गया, दूसरे पाइल से वो दूसरा प्लेयर तीन ले लेगा। दोनों पाइल एम्प्टी हो गए, जो आखिरी सेट ऑफ कॉइन था वो सेकंड प्लेयर ले लिया, राइट। सेकंड प्लेयर यहाँ पे जीत गया, ठीक है। एक और टेस्ट केस देखते हैं।
ठीक है यार, अगर N one N two first pile में लेट सपोज पाँच कॉइन्स हैं और दूसरे पे तीन कॉइन हैं, ठीक है, तो यूज़र कैसे खेलेंगे? ठीक है, देखो दोनों ऑप्टिमली खेलते हैं, राइट, जीतने के लिए। पहला प्लेयर जो है ना वो अगेन दो चूज़ कर लेगा, रिजल्ट क्या आया? सेम। अपोनेंट थ्री थ्री का गेम खेलने वाला है अब, राइट, तो इस पर फिर से अपोनेंट जो है वो हार जाएगा, राइट। अपोनेंट जो भी यहाँ पर चूज़ करेगा मैं भी कॉपी करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट प्लेयर जीत गया। एक लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। N one N two let suppose one और फाइव होंगे, ठीक है। पहले पाइल पे एक कॉइन है, दूसरे पाइल पे पाँच कॉइन है। अब अगेन फर्स्ट प्लेयर की बारी आएगी। बेसिकली यहाँ पर से आपको ये आइडिया लग गया होगा कि जो भी बंदा एक्स एक्स का खेलता है, दोनों ही पाइल्स पे सेम नंबर ऑफ कॉइन्स है, वो हार जाता है, राइट। तो अगे अगेन यहाँ पे ना दोनों ट्राई करेंगे कि अपने अपोजिट वाले को, अपने अपोनेंट को सेम का गेम खिला दें, ठीक है। एक बार इस सभी तरीके को देख लेते हैं। तो फर्स्ट प्लेयर अगर वन चूज़ करता है तो अब अगेन पाँच का कॉइन, पाँच कॉइन का गेम चलेगा, इसमें सेकंड प्लेयर स्टार्ट करेगा खेलना, राइट। यहाँ पे अगेन अगर सेकंड प्लेयर वन चूज़ करता है, रिमेनिंग कॉइन चार बच गए, चार फर्स्ट प्लेयर अब खेलेगा। इसमें ना यहाँ पर फर्स्ट प्लेयर हारेगा ही हारेगा। उसने वन चूज़ किया तो अपोनेंट तीनों ले लेगा, उसने दो चूज़ किया अपोनेंट दोनों ले लेगा, इसने तीन चूज़ किया अपोनेंट एक बचा उसे ले लेगा, राइट। तो पहले वाले केस पे तो फर्स्ट यूज़र हार गया, अगर इसको लिया था फर्स्ट यूज़र तो हार जाता, राइट। तो अगेन वो ट्राई करेगा ना कि कुछ और कॉन्फ़िगरेशन ट्राई करे, ठीक है, दो या फिर तीन लेने की कोशिश करेगा, और दो और तीन इसी पाइल पे हैं, राइट। इतने नंबर ऑफ कॉइन्स पूरे पूरे एक पाइल से ही लेना होता है। यहाँ पर से अगर उसने एक कॉइन उठाया, अपोनेंट अब वन फोर का गेम खेल रहा है, ठीक है, अपोनेंट वन लेगा तो मैं अगेन तीन ले सकता हूँ, अपोनेंट एक ले जाएगा, राइट। अगर मैं यहाँ पर से फिर से वन लेके जाता हूँ, अपोनेंट के पास दो और एक दोनों ही कर सकते हैं, राइट। अपोनेंट दो ले जाएगा, मैं एक ले जाऊँगा, ठीक है। अगर ऑप्टिमल गेम की बात करें ना, तो जब मैंने यहाँ पर से एक कॉइन उठाया था, ओपोनेंट पता है क्या करेगा, ओपोनेंट इस पॉइंट पे तीन कॉइन्स उठा लेगा। अब वन वन का गेम मैं खेल रहा हूँ, राइट, इक्वल का गेम मैं खेल रहा हूँ तो मैं हार जाऊँगा, राइट। तो अगेन मैं अगर दो कॉइन उठाता हूँ तो ओपोनेंट भी दो कॉइन उठा लेगा, वन वन का फिर से मैं खेल रहा हूँ। अगर मैं तीन कॉइन उठाता हूँ तो ओपोनेंट एक कॉइन उठा लेगा, अब एक एक का गेम फिर से मैं खेल रहा हूँ।
ठीक है, किसी भी चांस पे ना मैं नहीं जीत रहा, राइट, तो इस पर प्लेयर नंबर टू जीत जाएगा। ठीक है, अब तक आपको ये पता चल गया होगा कि जो भी प्लेयर एक्स एक्स का गेम खेलता है वो हारता है, राइट, वो हार जाता है। दोनों ही ट्राई करेंगे कि उसका ओपोनेंट एक्स एक्स का गेम खेले, राइट। लेकिन इस चीज़ को आप कैसे इंप्लीमेंट करोगे, राइट, ये आपको सोचना पड़ेगा। तो अभी आप ट्राई करो सॉल्व करने को इसे। ठीक है यार, तो अभी इसे सॉल्व करते हैं। अभी देखो एक ये बेसिकली वही सारे टेस्ट केसेस, ठीक है। अभी एक ऑब्जर्वेशन हम क्या देखने वाले हैं जिसे हम बाद में जाके यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर आप एक्स एक्स का गेम खेल रहे हो, ठीक है, आप बेसिकली सेम नंबर का गेम खेल रहे हो, राइट, तो आप यहाँ पर से ना कुछ पिक करोगे, राइट। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कुछ Piles होते हैं ऐसे, ये ये ठीक है, राइट, ये दोनों यहाँ पर एक्स एक्स हैं, राइट। यहाँ पर आप सेम का गेम खेले, आप यहाँ पर से कुछ भी पिक करोगे, एक दो या फिर तीन, कुछ भी पिक करोगे तो आपका ओपोनेंट जो है ना वो अनबैलेंस्ड वाले पाइल को खेल रहा है, राइट। यहाँ पर कुछ कम है, यहाँ पर ज़्यादा है, राइट। ये कभी भी नहीं होगा कि N one equal equals to N two हो आपके ओपोनेंट के लिए, ये कंडीशन अभी नहीं हुआ, राइट। लेकिन अब अब अगेन अपोनेंट क्या करेगा, अपोनेंट फिर से यहाँ पर से तीन चूज़ कर लेगा, जितना आपने यहाँ पर चूज़ किया था एग्जैक्टली वो अपोनेंट यहाँ पर से चूज़ करेगा, और फिर यहाँ पर ना आप अगेन सेम का गेम खेल रहे हो, ठीक है, आप अगेन दो दो का गेम खेल रहे हो। ओपोनेंट के लिए दोनों इक्वल टू नहीं थे और आपके लिए दोनों N one equal equals to N two था, राइट। ये मेरे लिए और ये ओपोनेंट के लिए, मेरे लिए N one equal equals to N two था और ओपोनेंट के लिए नॉट इक्वल्स टू था। यहाँ पर से फिर से दोनों जगह सेम है, मैं कुछ पिक करूँगा तो ये अनबैलेंस्ड हो जाएंगे, नॉट इक्वल्स टू हो जाएंगे ओपोनेंट के लिए, राइट। और ओपोनेंट क्या करेगा, सेम मूव कॉपी करेगा और फिर से उसे इक्वल कर देगा, ठीक है। तो इसको ना बेसिक लेवल पे आप क्या बोल सकते हो कि जो भी बंदा विन करने वाला है वो जितने भी गेम खेला होगा ना वहाँ पे हर बार N one is not equals to N two होगा, ठीक है। और जो बंदा लूज किया है, जो बंदा गेम हार गया है, वो आखिरी के कुछ स्टेप्स, जैसे यहाँ पर आप नहीं बोल सकते, यहाँ पर स्टार्टिंग पे अब पहला जो प्लेयर है, फर्स्ट प्लेयर है, वो वन फाइव का गेम खेलेगा, यहाँ पर से वन चूज़ करता है तो अपोनेंट तीन चूज़ करके वापस से वन वन दे देगा उसे, ठीक है। यहाँ पर दोनों ही अनबैलेंस वाला गेम खेलते हैं, लेकिन कुछ स्टेप के होने के बाद यहाँ पर जो फर्स्ट प्लेयर है ना वो बैलेंस का खेलना शुरू करता है और हर बार बैलेंस्ड ही खेलता है, राइट। आप यहाँ पर क्या बोल सकते हो, जो भी बंदा लूज करने वाला है वो लास्ट के ऑल, लास्ट तरफ से सारे जो है ना वो N one equal equals to N two है कुछ पॉइंट तक, ठीक है, लास्ट से कुछ पॉइंट तक सारे N one equals to N two हैं, ठीक है। लेकिन आप अगेन आप पता कैसे करोगे कि यार ये इक्वल टू का खेलने वाला है या नहीं खेलने वाला? तो आप पता क्या कर सकते हो, ये जो एन वन और एन टू है ना, आप इसे रेड्यूस कर सकते हो स्मॉलर फॉर्म पे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर आप पहला वाला केस देखो, तो यहाँ पर आप फोर फोर का गेम खेल रहे हो, राइट। फोर फोर का गेम या फिर हारने वाला कंडीशन क्या बोल सकते हो, आप वन लोगे ओपोनेंट वन लेगा, तीन लोगे ओपोनेंट तीन ले लेगा। आप ओवरऑल फाइनली जाके जीरो जीरो का गेम खेलने वाले हो, राइट। मैंने क्या किया अभी इसी को फोर फोर को ही रेड्यूस किया है जीरो जीरो पे, ठीक है। आप जीरो जीरो का खेलने वाले हो, या आप बोल सकते हो कि आपका ओपोनेंट जो है, ओपोनेंट जो है वो जीरो जीरो का कभी नहीं खेलेगा, ठीक है। ओपोनेंट जीरो जीरो का गेम कभी नहीं खेलेगा। मैंने इसे रेड्यूस किया है सिर्फ, राइट। और इस चीज़ को हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि ओपोनेंट कौन सा गेम कभी नहीं खेलता, मिनिमम वाला कौन सा गेम कभी नहीं खेलता, ये बेसिकली ग्रंडी नंबर होता है, राइट। इस केस में अगर आप देखो तो इसमें फिर से आप क्या कर रहे हो, आप अभी फाइव फोर का गेम खेल रहे हो, राइट। फाइव फोर का गेम खेल रहे हो, आपने एक पिक किया, अब ओपोनेंट फोर फोर का गेम पे आ गया, ठीक है। तो इस पे आप बेसिकली ओपोनेंट जो है वो जीरो जीरो का खेलेगा आखिरी पे, राइट। ओपोनेंट क्योंकि हारने वाला है, तो इसका मतलब है कि आप कभी जीरो जीरो का नहीं खेलने वाले, ठीक है। इसमें एक और चीज़ क्या बोल सकते हैं कि ओपोनेंट कौन सा गेम नहीं खेलेगा। अगर मैं फाइव फोर से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, तो ओपोनेंट कौन सा गेम कभी नहीं खेलेगा। ओपोनेंट वो वाला गेम नहीं खेलेगा जब N one is not equals to N two हो। ओपोनेंट हर बार ना इक्वल टू वाला गेम खेलता है यहाँ पे, राइट। आप बेसिकली इसे क्या बोल सकते हो कि G N Grundy number of five जो भी ये रेड्यूस हो जाएगा, ठीक है, वो हमेशा not equals to Grundy number of four होने वाला है। ग्रंडी नंबर क्या करता है, रेड्यूस करता है कि कौन सा गेम ओपोनेंट नहीं खेलने वाला है, राइट। तो सो सबसे छोटा वाला गेम ओपोनेंट जो नहीं खेल रहा है वो नॉट इक्वल्स टू होगा सबसे नीचे वाला गेम जो ओपोनेंट नहीं खेल रहा है। अगर इन सभी नंबर्स के मैंने यहाँ पर फाइव तक फाइल्स में कॉइन रखे हैं, राइट, इन सभी के अगर मैं ग्रंडी नंबर कैलकुलेट कर दूँ, आपको ये देखने में बहुत आसानी हो जाएगा। पर ये काम भी कर लेते हैं। सबसे पहले जी एन ऑफ ज़ीरो, ये पता है ज़ीरो होता है। जी एन ऑफ वन, ये बेसिकली क्या होगा, जी एन ऑफ मेरे पास वन टू और थ्री, ये तीन ऑप्शन है पिक करने के, राइट। तो ये basically G N of N minus one हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसे सीक्वेंस पे इसलिए रखा है ताकि आप ऊपर के तीन बंदों को यूज़ कर पाओ, ठीक है। तो यहाँ पर ज़ीरो आने वाला है, राइट। तो आप मिक्स ऑफ ज़ीरो फाइंड करोगे, वो होता है वन।
Again Grundy number of two, तो Grundy number of two minus one one, Grundy number of one और two minus two Grundy number of zero. Basically आप यहाँ पर मिक्स फाइंड करने वाले हो जी एन ऑफ वन और जी एन ऑफ ज़ीरो, ठीक है। ये होगा mix of, uh, one comma zero two, ठीक है। G N of three basically ये हो जाएगा मिक्स ऑफ टू वन और ज़ीरो, राइट। इसका वैल्यू है टू, इसका वैल्यू वन, इसका वैल्यू ज़ीरो, ये इक्वल हो जाएगा तीन के। G N of four, four minus one, ये G N of three, four minus two, G N of two, four minus three, G N of one, right. तो मिक्स ऑफ थ्री टू और वन, ये हो जाएगा ज़ीरो, ज़ीरो यहाँ पर मिसिंग है, ठीक है। G N of five mix of zero three और टू हो गया one. G N of six, seven तक कैलकुलेट कर लेते हैं इसे, one comma zero comma three ये हो गया टू, और G N of seven mix of two one zero ये होता है थ्री के इक्वल, राइट। अभी यहाँ पर देखिएगा, ठीक है यार, तो मैंने यहाँ पर एन और G N corresponding G N की वैल्यू लिख ली है, राइट। यहाँ पर अगर आप देखो फाइव का जो जी एन होता है, ग्रिंडी नंबर ऑफ फाइव, ये होता है वन, और G N of four, four का होता है ज़ीरो, राइट। यहाँ पर बेसिकली ये वैल्यू क्या बता रहा है, ये वैल्यू बता रहा है कि यार इस पाइल पे ना जो लोएस्ट नंबर है अपोनेंट कभी नहीं खेलने वाला, वो वन है। अपोनेंट जो है वो वन वाला गेम कभी नहीं खेलेगा, ठीक है, इस पे। और यहाँ पर भी ज़ीरो वाला गेम वो कभी नहीं खेलने वाला, राइट। तो वो कौन सा गेम नहीं खेलेगा, वो वो वाला गेम नहीं खेलेगा जब दोनों डिफरेंट हैं। अगर डिफरेंट वाला गेम नहीं खेल रहा तो वो सेम वाला गेम खेलेगा फिर, राइट। देखो जो विनर है वो नॉट इक्वल वाला गेम खेलेगा ही खेलेगा, ठीक है, और जो लूजर है वो अगेन इक्वल टू वाला गेम खेलना पड़ेगा उसे। रेड्यूस कर दो, बिल्कुल रेड्यूस कर दो तो वो जीरो जीरो वाला गेम खेलेगा, इक्वल टू वाला होगा ही होगा, ठीक है। तो अगर मेरा अपोनेंट डिफरेंट वाला गेम नहीं खेलता है, वन और जीरो, जी एन बेसिकली क्या करता है, अपोनेंट कौन सा मिनिमम गेम नहीं खेलने वाला वो बताता है, राइट। अगर अपोनेंट वन और जीरो वाला गेम नहीं खेल रहा, डिफरेंट वाला गेम नहीं खेल रहा, तो वो सेम, सेम वाला गेम खेलेगा और हार जाएगा, ठीक है। अगर अपोनेंट हार गया तो मैं जीत गया यहाँ पे। अगेन यहाँ पर देखो अगर आप फाइव और थ्री, तो जी एन ऑफ फाइव और जी एन ऑफ थ्री, ठीक है, ये बताएगा मुझे हाँ बेसिकली वन, यहाँ पर वन वाला गेम नहीं खेलेगा और ये G N of three three होता है, इधर तीन वाला गेम नहीं खेलेगा। अगेन ओपोनेंट जो है वो डिफरेंट वाला गेम नहीं खेल रहा, ठीक है, डिफरेंट वाला नहीं खेल रहा तो सेम वाला खेलेगा और हार जाएगा फिर से, ठीक है। इस पर भी अगर आप देखो वन और five G N of one और जी एन ऑफ़ फाइव ठीक है? G N of one one के इक्वल है जी एन ऑफ़ फाइव भी वन के इक्वल है। ओपोनेंट क्या कर रहा है? ओपोनेंट इक्वल टू वाला गेम कभी नहीं खेलेगा बता रहा है। इसको इन दोनों को रिड्यूस कर दिया। ओपोनेंट जो है वो वन वन वाला गेम कभी भी नहीं खेलने वाला। अगर वो इक्वल टू वाला गेम कभी नहीं खेलने वाला तो सिर्फ़ नॉट इक्वल टू वाला गेम खेलेगा। राइट? ये बिल्कुल रिड्यूस्ड फॉर्म पे है, लास्ट वाला गेम है और लास्ट पे ही सारे इक्वल हो जाते हैं। ठीक है? तो यहाँ पर ये दोनों ओपोनेंट सेम वाला नहीं खेल रहा है तो वो जीत गया है, वो डिफरेंट वाला खेल के जीत गया है। ठीक है? तो अभी इसे इम्प्लीमेंट करने जाते हैं। ठीक है? मुझे क्या करना पड़ेगा? एन वन और एन टू में जो भी मैक्सिमम है वहाँ तक के सभी के ग्रिंडी नंबर मुझे पता होना चाहिए, राइट? तो पहला स्टेप यही होगा कि जो भी मैक्सिमम है उन सभी का ग्रिंडी नंबर कैलकुलेट कर लो। ठीक है? ठीक है यार, यहाँ पर एन वन और एन टू मुझे मिले गए हैं, मिल गए हैं। यहाँ पर मैक्स, यहाँ तक का मुझे ग्रिंडी नंबर फाइंड करना है। ठीक है, तो इस बार हम इसे डीपी से कर रहे हैं, डीपी न्यू इंट, यहाँ पर मैक्स प्लस वन तक का होगा। ठीक है, ये बेसिकली ज़ीरो से लेकर के एन वन एन टू जो भी मैक्सिमम होगा वहाँ तक जाएगा। ज़ीरो का हमें पता होता है आंसर ज़ीरो ही होगा, तो वन से शुरू करते हैं, less than equals to max तक। ठीक है, अगेन यहाँ पर मैं क्या करता हूँ तो एक हैश सेट बना लेता हूँ इंटीजर का, जहाँ जहाँ मैं जा सकता हूँ, basically G N of N minus pix of zero, G N of N minus pix of one, ऐसे करना है मुझे, राइट। पिक्स पे बेसिकली ट्रैवल करना है। इंट वेल इन पिक्स, अगर ये val less than equals to I के तो हम काम करेंगे। ठीक है, क्या करेंगे तो hash set dot add D P of N minus value. ठीक है, ठीक है, ये काम हो गया। मेरा आंसर क्या है, D P of I equals to mix, mix calculate कर लेंगे अब इसका।
यहाँ पर कंडीशन किसी की ज़रूरत नहीं है। जब भी पहली बार hash set dot contains i equal equal to false हो जाए तो वो बंदा मिसिंग है यहाँ पे, राइट। ठीक है, और ये कभी ना कभी होगा ही। यहाँ पर रिटर्न पे माइनस वन या कुछ भी कर दो, ये वाला कभी भी नहीं चलने वाला, ठीक है। अब अगेन मेरा आंसर बेसिकली क्या होता है, तो अग, अगर इस केस को अगर आप देख लो, आ, ये वाले को, लास्ट वाले को, या फिर जब जी एन नंबर दोनों डिफरेंट थे, पहला प्लेयर जीत गया, जी एन नंबर दोनों सेम थे तो दूसरा प्लेयर जीत गया, राइट। यहाँ पर मुझे सभी का ग्रिंडी नंबर पता है, तो D P of N one अगर इक्वल होता है D P of N two तो दूसरा प्लेयर जीत गया है। प्रिंट कर दो बॉब, अदरवाइज एलिस होगा। इसे चला के देखते हैं। अनरीचेबल कोड है, ज़रूरत भी नहीं है, यस। यहाँ पे ये पहला टेस्ट केस गलत हो गया है, एक बार देख लेते हैं। देखो बेसिकली ये आंसर करेक्ट आया है एलिस, यहाँ पर ये गलत था, ठीक है। तो बेसिकली एन वन फोर है, एन टू थ्री है, राइट। और यहाँ पर चॉइस क्या है, वन फोर और टू चॉइस है। पिक्स पे वन फोर और टू है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर चार पाइल्स, चार कॉइन्स और यहाँ पे तीन कॉइन्स। फर्स्ट प्लेयर की चांस आती है तो वो चाहे तो पूरा पूरा चार उठा लेगा एक बार में, राइट। यहाँ पर से अगर उसने पूरा चार उठा लिया तो अब एक पाइल पे दोनों खेलने वाले हैं, राइट। पहले मेरा ओपोनेंट खेलेगा तो उसके पास एक उठाने की चॉइस है या फिर दो उठाने की चॉइस है। अगर वो एक उठाता है तो मैं रिमेनिंग दो उठा लूँगा, मैं जीत जाऊँगा, राइट। अगर वो दो उठाता है तो मैं रिमेनिंग वन उठा लूँगा, ठीक है। तो इस पर फर्स्ट प्लेयर ही जीतने वाला है, राइट। यहाँ पर फर्स्ट प्लेयर और सेकंड प्लेयर का जो डेटा था वो टॉगल हो गया था, इसे करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है यार। अभी ये करेक्टेड हो गया है, फिर से ला के देखते हैं।
राइट, ये सभी टेस्ट केस के लिए सही आ रहा है अभी। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो। अगर सीखने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.